नमस्ते फ्रेंड्स, Gardening with Vandana में आपका स्वागत है और आज मैं आपको गुलाब की ब्लूमिंग दिखा रही हूँ। और ये कैसे हो पाई है इन बरसात के दिनों में बहुत बढ़िया सी, तो इसको मैं आज आपको दिखाऊँगी और दे करके भी बताऊँगी कि कैसे मैंने इसमें कौन सी दो महत्वपूर्ण खादें हैं जिनको कि हमें ज़रूर देना चाहिए और उन खादों को देने से पहले हमें अपने प्लांट्स में क्या-क्या करना चाहिए, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्योंकि खाद देना तो ठीक है प्लांट की बढ़वार के लिए, लेकिन उसके साथ-साथ प्लांट की केयर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और वो केयर हमें क्या करनी है इस बरसात में, वो उसके बारे में ही आज बात होगी। तो हमारे यहाँ गुलाब में जो सबसे पहला काम हमारा होना चाहिए वो इनकी क्लीनिंग है। कोई भी जो पुराने पत्ते हों या सूख गए हों उसे हमें अपने प्लांट से हमेशा हटाते रहना चाहिए। और जैसे कि देखिए ये कलियाँ लगभग सूख गई हैं, बहुत अच्छे से नहीं खिलेंगी तो हम इसे प्रून कर देंगे, वरना ये बिना मतलब की एनर्जी लेंगी प्लांट से और प्लांट्स धीरे-धीरे करके फूल कम कर देगा। तो ये ज़रूर हमें हटा देना चाहिए। जितने भी फूल खिल चुके हैं या सूखने की कगार पे हैं उन्हें सबको क्लीन कर देना चाहिए। तो जब हम क्लीन कर देंगे अपने प्लांट्स में तो क्या है कि प्लांट बहुत अच्छे से सर्वाइव करेगा। अब नीचे मैं इसकी मिट्टी आपको दिखाऊं तो ये देखिए वेल ड्रेन और पोरस मिट्टी बनाई हुई है और अभी-अभी मैंने इसमें पानी दिया हुआ है। तो बिल्कुल देखिए मिट्टी गीली-गीली सी दिख रही है, लेकिन आप देखेंगे तो बिल्कुल पोरस मिट्टी है। गुलाब के लिए बिल्कुल वेल ड्रेन और पोरस मिट्टी बनानी चाहिए ताकि हम पानी दें या बरसात के दिनों में जब खूब बारिश होती है तो वो पूरी तरह से पानी ड्रेन आउट हो जाए, वरना क्या है कि इसमें फंगस लगेगी और प्लांट धीरे-धीरे करके एकदम मर जाएगा। तो अच्छे फूल अगर आप चाहते हो तो वेल ड्रेन मिट्टी सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। और वेल इस टाइम अगर किसी गमले में आपके पानी रुक रहा हो तो आप उसको रीपॉट भी कर सकते हैं। बहुत सारी जगहों पे बारिश बंद हो चुकी है, जैसे कि मेरे यहाँ बारिश के दिन हैं लेकिन बहुत ज़्यादा बारिश नहीं है, तो आप इस समय जब बारिश नहीं है तो रीपॉट कर सकते हैं। और जब हल्की हल्की बारिश होती रहती है तो रीपॉट करने का बहुत बेस्ट टाइम होता है। जब बहुत बहुत हल्की सी मध्यम मध्यम सी बारिश होती रहती है या हल्की छी बूंदी पड़ती है, उस टाइम अगर आप अगर अपने प्लांट को रीपॉट करते हैं किसी भी प्लांट को, तो क्या है कि वो बिल्कुल भी स्ट्रेस में नहीं जाएगा, यानी उसकी एक भी पत्तियां सिकुड़ेंगी नहीं और किसी भी तरह से प्लांट स्ट्रेस में नहीं जाएगा। तो ये काम आप कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें थोड़ा सा फंजीसाइड किसी भी तरह का, ताकि इसमें किसी तरह का पेस्ट अटैक ना हो। और अगर कोई आप फंजीसाइड यूज नहीं करते हो तो आप नीम ऑयल ही यूज कर सकते हैं। घरेलू चीज़ों में मैं कहूँ तो इसमें क्या है कि आप थोड़ा हल्दी का पानी का भी छिड़काव कर सकते हैं। तो हल्दी को पानी में भिगा दीजिए, रात भर रहने दीजिए, लेकिन यह है कि हल्दी भी शुद्ध होनी चाहिए, बाज़ार की हल्दी ना हो जो आपने पिसवाई हो या किसी ऐसी जगह से ली हो जहाँ की प्योर हो, तो आप हल्दी का प्रयोग कर सकते हैं। प्योर ना होने के कारण हल्दी का प्रयोग करना बेकार है।
एक चम्मच एक लीटर पानी में घोल लीजिए हल्दी को और उस नीचे जो मोटे मोटे टुकड़े हैं वो धीरे धीरे करके आप रात भर में देखेंगे बैठ जाएँगे और ऊपर का जो पानी है उसका ही छिड़काव आप अपने प्लांट्स में कर दें और थोड़ी मिट्टी में भी डाल दें। तो उससे भी काफ़ी हद तक कंट्रोल हो जाते हैं अगर बहुत ज़्यादा डिज़ीज़ नहीं लगी हुई हो तो। इसके अलावा और हम क्या कर सकते हैं कि इसमें नीम ऑयल का भी छिड़काव कर सकते हैं। और जो सोप होता है, अगर नीम ऑयल भी नहीं है तो आपके यहाँ जो हैंड वॉश है उसको भी एक चम्मच एक लीटर पानी में घोल करके इस पर स्प्रे कर देंगे तो भी थोड़ी थोड़ी राहत हो जाएगी। वैसे तो बारिश के दिनों में लगातार जब बारिश होती है तो आप ऐसे समय का चुनाव करें जबकि तीन चार घंटे, पाँच घंटे बारिश ना होने वाली हो, उस समय आप ये सारे स्प्रे कर सकते हैं। मिट्टी की अच्छे से गुड़ाई कर लें और अब हम क्या खाद कर देने वाले हैं उसके बारे में भी बात करते हैं। और जितनी भी वीड्स उगाई हैं, देखिए मैंने सारे वीड्स को हटा दिया हुआ है और जड़ें बिल्कुल क्लीन देखिए हो गई हैं। तो नीचे के ये जो अनावश्यक पत्ते हैं इसको भी आप हटा सकते हैं क्योंकि इनका बहुत ज़्यादा रोल नहीं होता है प्लांट में, ये केवल नीचे मिट्टी से लग करके और ये फंगस क्रिएट करती रहती हैं, तो इसे आप हटा दिया करें। तो ये देखिए मैंने पोरस मिट्टी में बनाती हूँ तो क्या है कि देखिए पानी देने के बाद भी मिट्टी कितनी भुरभुरी है। तो अब मैं इसमें क्या खाद दूंगी वो दिखाती हूँ। ये जो दो तरह की खादें मैंने ली हुई हैं इसके इम्पोर्टेंस भी बताऊंगी, ये प्लांट में किस तरह से काम करेगा इसके बारे में भी जानकारी दूंगी। तो ये देखिए ये मैंने लिया हुआ है नीम खली। नीम खली फ्रेंड थोड़ा सा आप अच्छी दुकान से लें ताकि ये जो नीम खली है वो बिल्कुल शुद्ध आपको मिले। तो कभी-कभी ये अभी हाल फ़िलहाल मैंने देखा है कि नीम खली ले आई थी मैं और वो बहुत अच्छा नहीं था। तो इस तरह का नीम खली आप ना ले आएँ, एक एथेंटिक दुकान से लाएँ जहाँ की आपको थोड़ा सा शुद्ध लगे। और जब आप इसको स्मेल करेंगे ना तो बहुत अच्छी खुशबू नीम की आएगी, ना कि इसमें किसी भी तरह की बदबू हो। तो वो वाली ही नीम खली अच्छी होती है। और किसी भी लोकल शॉप से ले आएँ जो कि ट्रस्टेड हो, वहाँ से ले आएंगे तो आपको कहीं भी ख़राब कोई चीज़ मिलने का वो नहीं रहेगा। तो एक मुट्ठी मैंने नीम खली ली हुई है और एक चम्मच दो चम्मच के करीब में मैंने ये डीएपी के दाने लिए हुए हैं। डीएपी क्यों दे रहे हैं और नीम खली ही क्यों दे रहे हैं, कोई और फर्टिलाइज़र क्यों नहीं दे रहे हैं, इसके बारे में भी आप जान लेते हैं। क्योंकि नीम खली देखिए मिट्टी में जाएगा तो किसी भी तरह का फंगस क्रिएट नहीं करेगा। ये बहुत बढ़िया होता है प्लांट्स के लिए, खास करके rose plant के लिए, क्योंकि गुलाब में फंगस बहुत जल्दी लगती है और उससे क्या है कि मिट्टी भी ख़राब होती है और धीरे धीरे करके प्लांट ख़राब होने लगता है। बरसात के दिनों में पानी रुकने की बड़ी ज़्यादा समस्या रहती है और पानी रुकने के लिए क्या करें कि अगर आप तुरंत रीपॉट भी नहीं करें, एक एक चीज़ और मैं बता दूं कि रीपॉट नहीं करें तो क्या है कि गमले के ये जो ड्रेनेज है जहाँ नीचे से उसको थोड़ा टेढ़ा कर लें और किसी भी पेचकस से या किसी भी लकड़ी की टू की मदद से आप किसी कोई भी टूल पतला सा ले लें और उसको उस होल को थोड़ा सा खोल दें ताकि पानी जो है निकलने की समस्या ना हो।
अच्छे से पानी ड्रेन आउट हो जाए। तो पूरा ये काम जो हमें करना है वो फंगस से अपने प्लांट को बचाना है। नाइट्रोजन बरसात के पानी में बहुत ज़्यादा होता है तो नाइट्रोजन हमें अलग से देने की ज़रूरत नहीं है। जड़ें मजबूत हों उसके लिए हम डीएपी देंगे, क्योंकि डीएपी एक best fertilizer है। इसमें जो फास्फोरस की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, तो ये फास्फोरस हमारे प्लांट की जड़ों को मजबूत करेगा, ये जो स्टेम है वो उसको मजबूत करेगा और जड़ों की जो बढ़वार है बहुत तेज़ी से होगी। और ये जो नीम खली है इसमें बहुत सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट होते हैं, थोड़ी थोड़ा थोड़ा इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम भी होता है। और इसके साथ साथ इसमें बहुत ढेर सारा एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं जो कि हमारे यहाँ जो प्लांट में लगने वाले जो कीड़े मकोड़े हैं उनको भी समाप्त करता है। तो नीम खली का अगर आप उपयोग करते हैं तो कम से कम आपके यहाँ फंगस लगेगी। तो महीने में एक बार आप ज़रूर नीम खली अपने प्लांट में डालते हैं तो आपको किसी भी तरह के फंजीसाइड का यूज नहीं करना पड़ेगा। तो ये मैं साथ के साथ करती रहती हूँ कि ये नीम खली महीने में एक बार ज़रूर डालें। और ये डीएपी के दाने, ये थोड़ा देखिए आपको देखने में ज़्यादा लग रहा होगा, तो मेरा प्लांट देखिए बहुत बड़ा है, ये देखिए बहुत बड़ा प्लांट है और प्लांटर भी बड़ा है, तो इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा ले लिया हुआ है। अगर आप 10 इंच के गमले में ले रहे हैं तो एक चम्मच काफ़ी है और ये लगभग डेढ़ या दो चम्मच के करीब में है। तो इन दोनों को मैं मिक्स कर लूँगी और अपने प्लांट्स में देती हूँ। हम थोड़ी थोड़ी सी मिट्टी ऐसे ऊपर कर लेंगे और जब भी हम कोई भी फर्टिलाइज़र देते हैं तो डायरेक्ट हमें एकदम प्लांट की जड़ों के पास नहीं देना है। और हम एक ऐसे मिट्टी थोड़ी सी देखिए चढ़ा लेती हूँ, ये ऐसे मिट्टी का जो रिम के किनारे किनारे की मिट्टी है उसको ऐसे चढ़ा लेते हैं। और अब इसके बाद से ये फर्टिलाइज़र जो हमने अभी बनाया हुआ है इसे हम अपने प्लांट्स में दे देंगे और रिम के किनारे किनारे ही देना है, बिल्कुल जड़ों जड़ों के पास नहीं देना है। और फिर ये जो मिट्टी हमने चढ़ाई हुई थी इसको मैंने ऐसे देखिए इसी से ढक दिया है, तो धीरे धीरे करके ये डीकम्पोज होगा और ये बहुत ही अच्छे से प्लांट्स में काम करेगा। और बढ़वार तो बहुत ही अच्छी इससे होती है। तो आप इस चीज़ को अपना अपनाएंगे खास करके इन बरसात के दिनों में, क्योंकि बरसात के दिनों में और सारी चीज़ें, नाइट्रोजन बहुत होता है बरसात के पानी में, जिससे कि प्लांट्स खूब हरे भरे होते हैं। और नीम खली देने से किसी भी तरह की जड़ों में फंगस नहीं लगेगी, मिट्टी ख़राब नहीं होगी, मिट्टी के पोषक तत्व बहुत अच्छे हो जाएंगे। और डीएपी देने से क्या है कि जड़ें मजबूत होंगी और जड़ों का विकास बहुत तेज़ी से होगा। तो जब भी किसी तरह का प्लांटेशन आप करते हैं, जैसे नए पौधे लगाते हैं या बरसात के दिनों में ये डीएपी का यूज महीने में एक बार अगर आप कर लेते हैं तो ये बहुत ही बेनिफिशियल होता है प्लांट के लिए। तो इसे हम, ये जो हमने काम किया है ये महीने में आप एक बार भी करते हैं तो ये आपके लिए सफिशिएंट है। बहुत सारे लोग तो इसे पंद्रह दिनों में देते हैं, लेकिन महीने में एक बार दें और इस तरह से ही, तो ये काफ़ी है एक प्लांट के लिए। महीने में एक बार आप दीजिए एक चम्मच और एक मुट्ठी नीम खली, एक चम्मच डीएपी, तो बहुत बेस्ट रहता है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और मेरे चैनल में नए हों तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। नमस्ते फ्रेंड्स।